नमस्कार, मेरा नाम है नील और Drishti IAS के editorial analysis में आपका फिर से स्वागत है। आज का संपादकीय नो City for Women लिखा है कल्पना विश्वनाथ साहिबा ने, जो कि सेफ्टी नाम, सेफ्टी पिन नाम की एक कंपनी की को फाउंडर सीईओ हैं और जेंडर और अर्बनाइजेशन यानी शहरी, शहरीकरण के मुद्दे पर विद्वान हैं। ये संपादकीय चर्चा जिस विषय पर करता है वो तो शीर्षक देखकर ही समझ में आ जाता है कि हमारे शहर जो हैं वो हमारी महिलाओं के लिए, हमारे समाज की महिलाओं के लिए सेफ नहीं है, सुरक्षित नहीं है। लेकिन बात अगर इतनी सीधी होती तो केवल शीर्षक पढ़कर ही काम चल जाता। ये पूरा संपादकीय जिन विषयों पर हमारा ध्यान आकर्षित करता है उसमें हाल की एक घटना शामिल है जिसने देश को फिर से झिंझोरा है। इसके अलावा इसमें वो तमाम आंकड़े, वो रिपोर्ट्स शामिल हैं जो बताते हैं कि हमारे शहर और हमारा देश महिलाओं के लिए कितना सुरक्षित है या असुरक्षित है, किस-किस तरह की समस्याएं आती हैं। ये वो बातें हैं जो अक्सर दोहराई जाती हैं जब भी कोई ऐसी समस्या, कोई ऐसा अपराध महिलाओं के खिलाफ हो जाता है तो ये बातें दोहराई जाती हैं। लेकिन एक और विशेष बात जो इस संपादकीय को अलग करती है वो है कि ये बहुत छोटे में ही सही, बहुत अंत में जाकर ही सही, ये सवाल पूछती है कि हमारी कल्पना में ही तो कहीं कोई कमी नहीं है। कल्पना पे कमी है कि नहीं, इस बात पर आगे बढ़ने से पहले दो स्कॉलर्स थे, शिव विश्वनाथन थे, क्या हैं अभी, शिव विश्वनाथन और आशीष नंदी। उनकी एक, उनके एक लेख में, अलग-अलग लेखों में जिक्र आता है कंसेप्ट का कि किसी भी देश के साथ, किसी भी समाज के साथ, हमारे साथ सबसे खतरनाक क्या हो सकता है, वो क्या चीज है जो लूटी जा सकती है। पाश की कविता थी, सबसे खतरनाक होता है हमारे सपनों का मर जाना। आशीष नंदी और शिव विश्वनाथन जो समाज विज्ञानी हैं, सोशियोलॉजिस्ट हैं, पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं, ये कहते हैं कि सबसे खतरनाक होता है किसी समाज से उसका भविष्य छीन लेना। उदाहरण के तौर पर हम, हमारा देश कैसा बने, हमारे शहर कैसे बने, हमारी सड़कें कैसी बने, ये पहले से तय हो चुका है, क्योंकि कुछ मॉडल्स हैं विश्व में जो अलग-अलग जगह सक्सेस का पैमाना मान लिए गए हैं। हर देश अमेरिका बन जाना चाहता है, हर शहर न्यूयॉर्क और मैनहट्टन बन जाना चाहता है। ये संपादकीय हमारी कल्पना की इस गरीबी को, हमारी कल्पना पर एक प्रकार से हो रहे औपनिवेशीकरण पर सवाल उठाता है। वो पूछता है कि क्या हमें नए सिरे से या ओरिजिनल तरीके से अपने शहरों की कल्पना करने की आवश्यकता है। अगर बात अभी पूरी तरह से समझ में नहीं आई है तो आगे समझ में आ जाए।
संपादकीय में चर्चा की गई है हाल ही में एक घटना। घटना क्या हुई? एक महिला की, एक 20 साल की नौजवान युवती की एक हत्या ही कहा जाएगा। एक्सीडेंट होता है एक जनवरी को और इससे खराब साल की शुरुआत हो नहीं सकती किसी समाज की, क्योंकि जिसको अभी तक एक्सीडेंट कहा जा रहा है और आगे की पड़तालें जारी हैं, उसमें चार किलोमीटर तक उस युवती को खींचा गया गाड़ी के नीचे दबे दबे हुए। और इसके बाद तमाम तरह की तफ्तीश शुरू हुई है, न्यूज़ चैनलों पे रिपोर्टिंग शुरू हुई है और शायद समाज में भी थोड़ा सा इसको लेकर चिंतन शुरू हुआ है कि कहाँ कहाँ क्या क्या समस्याएँ हैं। घटना का जिक्र जारी रहता है संपादकीय में। मैं घटना को इसलिए नहीं दोहरा रहा हूं, महत्वपूर्ण घटना बहुत है, लेकिन इस घटना को हम अब तक जान चुके हैं। नहीं जानते तो कुछ समस्या है कि आप अपनी दुनिया से, बाहर की दुनिया से कितना जुड़े हुए हैं। मैं मान के चल रहा हूं कि सब इस घटना को जानते हैं, इसलिए इसको मैं दोहरा नहीं रहा कि कार की जांच हो गई, सीसीटीवी फॉरेंसिक्स वाले सब आ चुके हैं। अब आते हैं इस घटना के सामाजिक पक्ष पर। जो महिला थी वो 20 साल की युवती थी, काम से घर लौट रही थी, देर से लौट रही थी और ये सोचना इतना दुखदाई है कि उसके परिवार वाले, उसकी माँ केवल ये सोच रहे हैं कि उसका देर से आना कहीं उसकी मृत्यु का कारण तो नहीं बन गया। भारत में रोड सेफ्टी ऑलरेडी एक ऐसा मुद्दा है जिस पर बार-बार भारत की सरकारों को, रोड सेफ्टी पैरामीटर्स को घेरा जाता है। आंकड़े कहते हैं कि भारत में 2021 में डेढ़ लाख लोग रोड एक्सीडेंट्स में मारे गए। ये वो जीवन थे जो बच सकते थे या बचाए जा सकते थे। इसमें से लगभग 2% एक्सीडेंट्स शराब के नशे के कारण हुए और इन एक्सीडेंट्स में इसके अलावा तकरीबन सात हजार, साढ़े सात हजार लोग घायल भी हुए। इनमें से 90% घटनाएं ओवर स्पीडिंग के कारण, ओवरटेकिंग के कारण हुई और भारत दुनिया के शीर्ष 20 देशों में आता है, बल्कि 20 भी नहीं, शीर्ष 20 में भी टॉप 1 पे आता है, जहां पर सबसे अधिक रोड एक्सीडेंट हुआ करते हैं। अब ये टॉप पे आना ऐसा तो नहीं है जिस पर कोई भी देश गर्व महसूस करेगा, थोड़े से शर्म की बात है। संपादकीय आगे बढ़ता है, कहते हैं कि देखिए रोड सेफ्टी और ये सब बातें तो हो गई, लेकिन जब बात चल रही हो और समस्याएं रोड सेफ्टी की गिनाई जाने लगे तो गिनाना जरूरी है, लेकिन बात वहां पे अंत नहीं होती। हमें समझना होगा कि मूल बात कुछ और है। क्या है कि एडिशनली भारत में महिलाओं के लिए जो सेक्सुअल असॉल्ट है, उन पर जो यौन हमले किए जाते हैं, खास तौर पर पब्लिक स्पेसेस में और खास तौर पर दिन ढलते ही, वो विशेष चिंता का विषय है।
इस घटना में अभी ये साफ तो नहीं हो पाया है कि सेक्सुअल असॉल्ट का मामला है कि नहीं, लेकिन क्या ये अपने आप में एक बात नहीं है या सोचने वाली बात नहीं है कि इस घटना में भी इस बात का अंदेशा जताया जा रहा है? संपादकीय आगे बढ़ता है, कहता है कि देखिए ये सारी बातें जो हैं हमें बताती हैं, दिखाती हैं कि पब्लिक स्पेसेस हमारे महिलाओं की पहुंच से कितना बाहर हैं। और क्योंकि पब्लिक स्पेसेस महिलाओं की पहुंच से बाहर हैं, बाहर कैसे हैं कि पब्लिक स्पेसेस में महिलाओं के लिए अतिरिक्त खतरे हैं, और क्योंकि वो खतरे वहां पर हैं इसलिए महिलाओं के पास जो अपॉर्चुनिटीज हैं वो कम होती जा रही हैं। दुनिया के अनेक संगठनों, यूनाइटेड नेशंस जैसे संगठनों की रिपोर्ट्स कहती हैं कि महिलाओं को शहरों में अनेक तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है, जिसमें जिनको एक फॉर्म ऑफ वायलेंस भी माना जा सकता है, हिंसा भी माना जा सकता है, जिसमें ग्रोपिंग होती है, उनको उनके साथ की जाने वाली छेड़छाड़ के तमाम तरीके शामिल होते हैं। और ये सारे तरीके पब्लिक स्पेस, जो City का सार्वजनिक क्षेत्र है, यानी कि वहां की सड़कें, वहां की गलियां, वहां के पब्लिक ट्रांसपोर्ट के साधन, उन सभी को महिलाओं के लिए एक खतरनाक जगह बनाता है, जबकि उनको तो महफूज जगह होना चाहिए था, वो पब्लिक स्पेस था। इसके बाद संपादकीय ये भी कहता है कि आंकड़े बताते हैं कि महिलाओं का जो स्पेस इस्तेमाल करने का तरीका है ये पुरुषों से बहुत अलग है शहरों में। उदाहरण के तौर पर महिलाओं की अधिकतर ट्रिप्स पब्लिक ट्रांसपोर्ट में होती है। चौरासी प्रतिशत महिलाएं पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करती हैं अपनी ट्रिप्स के दौरान। और अगर चलने की बात करें, वॉकिंग की बात करें, तो ज़्यादा महिलाएं वॉक करती हैं अपने काम से, घर के बीच इत्यादि इत्यादि, बनिस्पत पुरुषों के। अगर 45% महिलाएं करती हैं तो केवल 27% पुरुष ही वॉक करते हैं। इस सब में वो बातें भी शामिल हैं कि महिलाओं के पास जो कैपिटल पावर है, अफोर्डेबिलिटी है प्राइवेट संसाधनों की, वो भी कम है, ये भी इस आंकड़े से पता चलता है। लेकिन सुरक्षा को लेकर जो उनका नजरिया है, इसका भी अंदाजा हमें इन आंकड़ों से लगता है। खैर, ये सारी बातें हो गई। ये इन बातों से ये बहुत स्पष्ट होता है कि वुमेन की मोबिलिटी जो है, जो उनके पास स्वतंत्रता है चल सकने की, घूम फिर सकने की शहरों में, वो लगातार लिमिट होती है इन पितृसत्तावादी सोशियो कल्चरल नॉर्म्स से, केयर वर्क से भी होती है, उन पर अतिरिक्त भार होते हैं परिवार को संभालने के। कई बार पुरुष इस भार को संभालने में बहुत रुचि नहीं दिखाते। उनकी जो कंडीशनिंग हुई हुई है, वो कंडीशनिंग उनको अलग रखती है केयर वर्क से। केयर वर्क क्या होता है? वो काम जो परिवार के लिए, बच्चों के लिए, बूढ़ों के लिए, माता-पिता के लिए किया जा रहा है या परिवार के लिए सामूहिक रूप से किया जा रहा है, तो परिवार में अगर जो स्त्री और पुरुष हैं, जिस इनकी इसकी जिम्मेदारी सामूहिक रूप से होनी चाहिए, बट वो आम तौर पे देखने को नहीं मिलती है। इसके लिए सोशियो कल्चरल नॉर्म्स जो हैं, जो समझ है उस समाज की, आमतौर पे उसको जिम्मेदार माना जाता है। लेकिन उतना ही जिम्मेदार वो लोग हैं जो इस समझ को बदलना नहीं चाहते हैं। खैर, ये सब बातें हो गई। इन बातों के बाद वो बात आती है जिसकी हमने संपादकीय की शुरुआत में जिक्र किया था कि भारत में सबसे ज्यादा रोड एक्सीडेंट होते हैं, महिलाओं के खिलाफ पब्लिक स्पेसेस में सबसे ज्यादा हिंसा की घटनाओं वाले देशों में भी भारत आता है। हमारी सड़कें ना तो एक्सीडेंट के स्तर पर सेफ हैं, ना ही क्राइम के स्तर पर सेफ हैं। तो क्या हमें ये सवाल नहीं पूछना चाहिए कि ये सड़कों के, क्या केवल ये भारत के समाज की ही समस्या है? इस बात पर आगे बढ़ने से पहले एक और उदाहरण का जिक्र कर लेना चाहिए। अक्सर ये कहा जाता था कि देखिए भारत, भारतीय रेलवे जो है उसमें बगैर टिकट चलने वालों को रोकना बहुत मुश्किल है, क्योंकि ये तो भारत की सामाजिक समस्या है। लोग, अब बहुत सारे लोग बहुत गरीब भी हैं और बहुत सारे लोग केवल मजे के लिए, शौक के लिए भी टिकट नहीं खरीदते हैं, या बहुत सारे लोग जल्दबाजी में टिकट नहीं खरीदते हैं, तो आप टिकट की समस्या को कभी खत्म नहीं कर सकते, इसको रेगुलेट थोड़ा बहुत करके रख सकते हैं। लेकिन कई बार आप मॉडल बदल देते हैं, स्ट्रक्चर बदल देते हैं। तो क्या हुआ, जब मेट्रो आती है तो आप टिकट की प्रणाली ही ऐसी बनाते हैं, उसकी कल्पना ही ऐसे करते हैं कि बिना टिकट कोई यात्रा कर नहीं सकता। तमाम लोग वहां भी खड़े होकर यात्रा कर रहे हैं, कुछ लोग बैठ के यात्रा कर रहे हैं, बट सब टिकट ले रहे हैं। तो कई बार उस चीज की समस्या को लेकर कल्पना क्या की गई है समाधान की, वो समाधान की राह खोल देता है। यही सवाल यहां पर पूछा जा रहा है कि हम सड़कों को डिजाइन कैसे कर रहे हैं, हम अपने शहरों को डिजाइन कैसे कर रहे हैं। वही शुरुआत में बात थी, कैसे कर रहे हैं। हमने सोच लिया है कि शहर तो न्यूयॉर्क होता है, लंदन होता है, मैनहट्टन होता है, वो शहर हैं, लेकिन वो इतर तरह के शहर हैं। वहां की संस्कृति, वहां का समाज और उसकी ऐतिहासिक यात्रा बहुत भिन्न रही है, उसकी समस्याएं भी अलग हैं। पॉपुलेशन डेंसिटी उसकी एक समस्या नहीं है। समाज में इतना अधिक इनइक्वालिटी गैप उन समाजों की समस्या नहीं है। तो भारत बहुत अलग तरह की राह पे आगे बढ़ना चाहिए शायद, लेकिन हमारा भविष्य या हमारे भविष्य की कल्पना हमसे छीन ली गई है। संपादकीय कहता है कि हमें ऐसी सड़कें बनानी थी जहां पेडेस्ट्रियन मूवमेंट की सेफ्टी पर ज्यादा ध्यान रखा गया हो बनिस्पत कि इस सड़क पर गाड़ी कितना तेज भाग सकती है। यानी इशारा है कि सड़कें बनती ऐसी हैं, इशारा क्या है, साफ कहा गया है, करंट मॉडल ऐसा होता है कि गाड़ी तेज से तेज चल सके, ज्यादा से ज्यादा फ्लाईओवर हो, ओवरपास हो, ताकि गाड़ियों को गुजरने में कोई समस्या ना हो। शहर पैदल चलने वालों के लिए बनाए नहीं जा रहे, शहर बनाए जा रहे हैं उन लोगों के लिए जिनके पास ज्यादा चमचमाती, ज्यादा ताकतवर बड़ी-बड़ी गाड़ियां हैं। संपादकीय आगे बढ़ता है कि इनकी कंपनी सेफ्टी पिन ने जब ऑडिट किया तो पाया कि वो इलाके जहां पर बहुत अच्छे स्ट्रीट लैंप लगे हुए थे, यानी वेल लिट स्ट्रीट्स थी, अच्छे पेवमेंट बने हुए थे, इसके अलावा पेवमेंट पर दुकानें थी, वेंडर्स थे, स्ट्रीट वेंडर्स थे। अच्छा, इसको लेकर भी बड़ी अलग समझ है। कई लोग मानते हैं कि जो राह पर बेचने वाले ठेले लग जाया करते हैं, स्ट्रीट वेंडर्स लग जाते हैं, ये हमारे शहरों को गंदा करते हैं। ये भी एक समझ है और शायद ये समझ भी उन्हीं देशों को, उन्हीं शहरों को देखकर आ रही है जिनको लोगों ने फिल्मों में, खासतौर पे हॉलीवुड की फिल्मों में देखा है। लेकिन अगर आप ध्यान से सोचें तो स्ट्रीट वेंडर्स और वो तमाम उपस्थिति जो सड़कों पे या सड़कों के किनारे होती है, वो सड़कों को ज़्यादा डेमोक्रेटाइज करने में, ज़्यादा लोकतांत्रिक बनाने में, ज़्यादा सेफ बनाने में एक रोल निभा सकती है। हाँ, उनके रेगुलेशन की आवश्यकता है। उस ऐ-, ऐसा ना हो कि ये समाधान नई समस्याएं पैदा करने लगे, इसकी भी जरूरत है। लेकिन नजरिए को भी लगातार क्वेश्चन करते रहने की जरूरत है। कम से कम मुझे इस संपादकीय को पढ़कर ऐसा ही लगा। संपादकीय आगे बढ़ते हुए कहता है कि हमें ध्यान देना होगा कि हम ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर को बना पाएं जहां पर सड़कें पैदल चलने वाले लोगों के लिए और बाई एक्सटेंशन, इसी बात के एक्सटेंशन के रूप में महिलाओं के लिए ज़्यादा सेफ हो। हम ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएं जहां पब्लिक ट्रांसपोर्ट ज़्यादा एक्सेसिबल हो, उस तक पहुंच आसान हो, एक्सेसिबल यानी उस तक पहुंच आसान हो और अफोर्डेबल भी हो, और साइकिलिंग के या इस तरह के दूसरे उपाय उन बड़ी-बड़ी सड़कों के साथ में कम से कम अपनी जगह पा सकें। तो ये सब महिलाओं के मूवमेंट को ज़्यादा स्वायत्त बनाएगा, मूवमेंट को बढ़ाएगा, और अगर मूवमेंट बढ़ेगा, ज़्यादा स्वायत्त होगा, तो फिर ग्रेजुअली ज़्यादा सुरक्षित भी होगा। तो ये एक विचार था जो इस समस्या के माध्यम से, अ, जिस विचार को बाहर आने की एक जगह मिली, रास्ता मिला। आपको ये संपादकीय कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। हमें आपके फीडबैक का इंतज़ार रहता है। नमस्कार।